मखाने का पाग या मखाने की मिठाई बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, उसमें एक चम्मच घी डाला और घी को गर्म करके उसमें एक बड़े कटोरे मखाने डाल दिए। तो ये जिनको फॉक्स नट्स भी कहते हैं, इनको हम रोस्ट कर लेंगे और एकदम क्रिस्पी कर लेंगे। तो मीडियम आंच पर इसको रोस्ट करेंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो ये जल जाएंगे, काला बिल्कुल भी ना होने दें और बढ़िया सा रोस्ट कर लें। तो ये मखाने रोस्ट हो गए हैं, गैस को बंद कर लेंगे और थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे और फिर मिक्सर जार में डाल करके इसको हम दरदरा सा पीस लेंगे। बहुत बारीक फाइन हमको पाउडर नहीं बनाना है इसका, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो दरदरा सा पाउडर बनाएंगे इसको। एक बार अच्छे से भुन जाते हैं तो बहुत क्रिस्पी हो जाते हैं मखाने और बहुत हेल्दी होते हैं ये और बहुत एनर्जी होती है इसमें, बच्चों के लिए भी बहुत बढ़िया ये मिठाई रहेगी। तो बस ये देखिए, ऐसे मैंने दरदरा सा क्रश कर लिया और इसको एक बॉल में निकाल लेते हैं अलग। तो ये देखिए थोड़े थोड़े मखाने भी बीच में आ गए हैं, तो कोई बात नहीं। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको ऐसे हाथ से लेके उसको ऐसे प्रेस कर देंगे, ऐसे हाथ से दबा देंगे तो ये क्रश हो जाएंगे, क्योंकि हमें दरदरा ही चाहिए था। अगर और ज़्यादा मिक्सी चलती तो वो बिल्कुल फाइन पाउडर बन जाता। तो ये हमारा मखाने का पाउडर तैयार है। अब क्या करेंगे, एक छोटी कटोरी भर के मूंगफली के दाने लेके उनको ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो इसमें घी की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही रोस्ट कर लेंगे और इसको भी क्रिस्पी हो जाने देंगे, क्योंकि अगर ये बहुत सीते हैं, ये मतलब गीले हैं, सौगी हैं, तो इसको थोड़ा सा रोस्ट होने में टाइम लगेगा। तो इसको धीमी आंच पर सेकेंगे, चलाते रहेंगे बीच बीच में। और ये देखिए, ये भी हमारे ड्राई रोस्ट हो गए हैं। एक प्लेट में डाल करके इनको ठंडा कर लेंगे और इनको ऐसे मसल करके इनके छिलके निकाल देंगे। और अगर आपके पास छिलके निकले हुए मूंगफली के दाने हैं तो आप वो भी ले सकते हैं, तो ये प्रोसेस नहीं करना पड़ेगा। और अब इसको हम मिक्सर जार में डाल करके इनको भी ग्राइंड कर लेंगे। तो इसका पाउडर बनाएंगे, इसको दरदरा नहीं रखेंगे और इसको पाउडर बना लेंगे। और अब क्या करेंगे, अब पैन में एक छोटा चम्मच घी डाल करके, और यहाँ पर हैं थोड़े बादाम, तो आपकी पसंद के जो भी Dry fruits हैं आप वो ले सकते हैं। और इसको भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे घी के साथ। अब ये रोस्ट हो चुके हैं, इनको निकाल लेंगे। और अब इसी पैन में दो चम्मच घी और डाल करके इसमें डालेंगे इलायची का पाउडर एक छोटा चम्मच, और थोड़ा सा इसको फ्राई होने देंगे, बढ़िया सी खुशबू आने लगी है। और अब इसमें डाल देंगे हम पानी, क्योंकि अब हम बना रहे हैं चाशनी। तो ये दो कटोरी पानी है और इसमें डालेंगे एक कटोरी शक्कर। तो ये करीब 200 ग्राम शक्कर होगी। आप अपने हिसाब से शुगर को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ये जो इतना मेजरमेंट है ये परफेक्ट है, इसमें ना बहुत ज़्यादा है ना मीठा है, बिल्कुल मीडियम फ्लेवर मिठास है इसकी। तो इसको उबल जाने देंगे और तब तक उबालेंगे जब तक कि हमारा जो है तो ये पानी आधा रह जाए। और ये देखिए सारी इम्प्योरिटीज़ ऊपर आ गई है, यानी कि सारी गंदगी शक्कर की जो भी थी वो सब फेने के रूप में बाहर आ गई। तो इसको हम बाहर निकाल देंगे और ये हमारी चाशनी तैयार है।
पानी आधा हो चुका है और एक तार की चाशनी तैयार हो गई है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये सारी चीज़ें जो हमने बना के रखी थी तो ये मूंगफली का पाउडर एक मिक्सी बॉल में डाल लेंगे और इसमें डालेंगे ये मखाने वाला पाउडर और इसमें डाल देंगे थोड़ी किशमिश और इसमें तले हुए बादाम। तो थोड़े मैं बचा लेती हूँ ऊपर गार्निशिंग के लिए और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें डाल देंगे चाशनी। तो चाशनी थोड़ी कर करके डालेंगे ताकि हमको आइडिया रहे कि इसको कितना हमें वो रखना है। तो एक डो की तरह बनाना है ताकि आपस में सब लिपट जाएं और बंध जाएं ये। तो इस तरह से मिक्स करते जाएंगे और जितनी ज़रूरत होगी उतना डाल देंगे इसमें। तो ये पूरी जितनी भी चाशनी बनाई थी पूरी लग गई है इसमें और बिल्कुल भी नहीं बची, सारी डाल करके इसको मिला देंगे। तो ये देख लीजिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ये बंधने वाली हो गई है। और तो अब हम इसको जमा लेते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया एनर्जी गिविंग हमारा मखाने बार या आप कह लीजिए Makhana Paag बना बन के तैयार है। और इसको ग्रीस कर लिया है एक थाली को घी डाल करके और इसको अब हम जमा देंगे। इस तरह से बहुत आसानी से हो जाएगा, कोई झंझट नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको हम जो है तो एक थाली में डाल करके जमा लेते हैं, चिकना कर लेंगे। तो चिकना करने के लिए क्या करेंगे, एक ऐसे प्लेन सरफेस वाली कटोरी में थोड़ा सा घी डालेंगे और इससे इसको पैट करेंगे। इस तरह से दबा दबा करके चिकना कर लेंगे और इवन कर लेंगे। तो यहाँ पे मुझे स्क्वायर शेप यानी कि चौकोर बर्फ़ियाँ काटनी है, इसलिए मैंने इसको साइड से भी स्क्वायर कर दिया है, चम्मच की मदद से इसको सीधा कर दिया। तो बस अब इसमें लगा देते हैं चांदी के वर्क। अगर हैं आपके पास तो लगा दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। और इस पर डाल दिए कटे हुए पिस्ते, तो अपनी मर्ज़ी के जो भी आपके Dry fruits हैं वो डाल सकते हैं। और इसमें डाल देंगे हम ये बादाम फ्राई किए हुए जो बचाए थे, थोड़ी देर जमने देंगे, सेट हो जाएगा जब ये, तब इसको अपनी पसंद के चॉइस के कट कर लेंगे, साइज़ के जो भी पसंद है आपको। और ये हमारे बहुत ही अच्छे मीठे और बहुत ही टेस्टी मखाना बार या Makhana Paag या फिर मखाने की चिक्की तैयार है।